अब रुख करते हैं हरियाणा का, जहां हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए वोटरों को कैसे लुभाएं उसके लिए यहां पर जितने भी नेता हैं वो अलग-अलग तरीके अपना रहे हैं। और भाजपा उम्मीदवार दुड़ा राम ने यहां कहा है कि अगर मैं एमएलए बन गया तो बाइकों में तो उसके बाद यहां पर बाइक का चालान नहीं कटेगा।
बिल्कुल देखिए, हर तरह के लॉलीपॉप इस वक्त दिए जा रहे हैं और किसी तरह से वोट को हासिल करने के लिए। और ऐसे में हरियाणा विधानसभा चुनाव में fatehabad से भाजपा उम्मीदवार दुड़ा राम बिश्नोई ने खुले तौर पर ट्रैफिक रूल्स के खिलाफ बयान दिया है। शहर वार्ड-10 में एक जनसभा में उन्होंने कहा कि नशा बिकना, बाइक का चालान कटना और ऐसी ही कई और समस्याएं, छोटी-मोटी समस्याएं हैं और एक बार अगर वो एमएलए बन गए तो फिर सब खत्म हो जाएगा। उन्होंने इसी के साथ कहा कि मेरे विधायक बनने के बाद कोई बाइक का चालान नहीं कटेगा। और भाजपा सरकार की ओर से मोटर व्हीकल एक्ट में संशोधन करके जुर्माना राशि में बढ़ोतरी की गई है ताकि लोग यातायात नियमों का पालन ज्यादा से ज्यादा करें। दूसरी ओर से भाजपा के उम्मीदवार दुड़ा राम अपनी सभाओं में लोगों को उनके विधायक बनने के बाद वाहनों के चालान कटने जैसी दिक्कतें ना आने की बात कह रहे हैं। और कल रात को fatehabad शहर के वार्ड नंबर 10 में पार्षद सोनू कक्कड़ ने डूडा, दुड़ा राम के प्रचार में एक जनसभा का आयोजन किया और इस सभा में भाजपा प्रत्याशी दुड़ा राम ने लोगों से वोट की अपील की और उन्होंने भाजपा सरकार की नीतियों के बारे में बताया। वहीं आखिर में लोगों से उन्हें जिताकर विधायक बनाने की बात भी कही। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यहाँ यह होता है कि भाजपा सरकार ने ही, केंद्र सरकार ने ही जिस तरह से जो मोटर व्हीकल एक्ट के जो नियम है उसमें संशोधन किया, नियमों को और सख्त किया और इसके बाद उन्होंने जिस तरह से प्रत्याशी ने, बीजेपी के प्रत्याशी ने जो स्टेटमेंट दिया तो उन्होंने कहीं ना कहीं अपनी ही पार्टी के एजेंडे पर सवाल खड़े किए।